गीता किसी विशेश व्यक्ति, किसी जाती, वर्ग, पंथ, देशकाल या किसी रूडि ग्रस्त संप्रदाय का ग्रंथ नहीं है, बल्कि ये सार्व लौकिक तथा सार्वकालिक धर्म शास्त्र है। ये प्रत्येक देश, प्रत्येक जाती, प्रत्येक आयूके, प्रत्येक स्त्री पुरुष के लिए सब के लिए है। सच मुझ गीता संपूर्ण मानव जाती का धर्म शास्त्र है और कितने गौरव की बात है कि गीता आपका धर्म शास्त्र है ओम श्री परमात्मने नमा यथार्थ गीता श्रीमत भखवत गीता अथ चतुर्थो ध्याया अध्याय तीन में योगेश्वर श्री कृष्ण ने अश्वस्त किया था कि दोश द्रिष्टी से रहित होकर जो भी मानव शद्धा युक्त हो मेरे मत के अनुसार चलेगा वो कर्मों के बंधन से भली प्रकार छूट जाएगा कर्म बंधन से मुक्ति दिलाने की क्षमता योग ग्यान योग या कर्म योग दोनों में है योग में ही युद्ध संचार नहीं थै प्रस्तुत अध्याय में विबताते हैं के इस योग का प्रनेता कौन है इसका क्रमिक विकास कैसे होता है श्री भगवान वाच इमं विवस्वते योगं प्रोक्तवानः मव्ययं विवस्वान्मनवे प्राह मनुरिक्ष्वाकवे ब्रवी अर्जुन मैंने इस अविनाशी योग को कल्ब के आदि में विवस्वान अर्थात सूर्य के प्रति कहा विवस्वान ने मनुसे और मनुने एक्षवाकुसे कहा किसने कहा मैंने श्री कृष्ण कौन थे एक योगी तत्व स्थित महापुरुशी इस अविनाशी योग को कल्ब के आरंब में अर्थात भजन के आरंब में विवस्वान अर्थात जो विवश हैं ऐसे प्राणियों से कहता है सुरा में संचार कर देता है यहां सूर्य एक प्रतीक है क्योंकि सुरा में ही वो परम प्रकाश स्वरूप है और वहीं उसके पाने का विधान है वास्तविक प्रकाश दाता अर्थात सूर्य वहीं है यह योग अविनाशी है योगेश्वर श्री कृष्ण ने कहा था कि इसमें आरंभ का नाश नहीं होता इस योग का आरंभ भर कर दें तो यह पूरुनत्व दिलाकर ही शान्त होता है शरीर का कल्ब औशदियों द्वारा होता है किन्तु आत्मा का भजन से होता है भजन का आरंभ ही आत्म कल्ब का आदि है ये साधन भजन भी किसी महापुरुष की ही देन है मोह निशा में अचेत आदिम मानव जिसमें भजन का कोई संसकार नहीं है योग के विशे में जिसने कभी सोचा तक नहीं ऐसा मनुश्य किसी महापुरुष को देखता है तो उनके दर्शन मात्र से, उनकी वाणी से, तूटी-फूटी सेवा और सानिद्य से योग के संसकार उसम संचारित हो जाते हैं गोस्वामी तुलसिदास जी इसी को कहते हैं जे चितिये प्रभु जिन्ह प्रभु हेरे तेसव भहे परंपद जोगु योगेश्वर श्री कृष्ण कहते हैं कि ये योग मैंने आरंभ में सूर्य से कहा चक्षोह सूर्यो अजायत महापुरुष के द्रिष्टि निक्षेप मात्र से योग के संसकार सुरा में प्रसारित हो जाते हैं स्वयम प्रकाश स्ववश परमेश्वर का निवास सबके हिर्दय में है सुरा अर्थात श्वास के निरोध से ही उसकी प्राप्ति का विधान है सुरा में संसकारों का स्रिजन ही सूर्य के प्रति कहना है समय आने पर ये संसकार मन में स्फुरित होगा यही सूर्य का मन उसे कहना है मन में स्फुरित होने पर महापुरुष के उस वाक्य के प्रति इच्छा जागरत हो जाएगी यदि मन में कोई बात है तो उसे पाने की इच्छा अवश्य होगी यही मनु का एक्षवाक उसे कहना है लालसा होगी कि वो नियक कर्म करें जो अविनाशी है जो कर्म बंधन से मोक्ष दिलाता है ऐसा है तो खिया जाए और आराधना गती पकड़ लेती है गती पकड़ कर ये योग कहां पहुँचाता है इस पर कहते हैं एवं परंपरा प्राप्तम इमं राजर्षयो वितुहुः सकाले नेह महता योगो नश्टः परंतप इस प्रकार किसी महा पुरुष द्वारा संसकार रहित पुरुषों की सुरा में सुरा से मन में मन से इच्छा में और इच्छा तीव रहोकर क्रियाकमक आचरण में ढलकर ये योग क्रमशह उत्थान करते करते राजर्ष श्रेनी तक पहुँच जाता है उस सवस्था में जाकर विदित होता है इस स्तर के साधक में रिद्धियों सिद्धियों का संचार होता है वो योग इस महत्व पूर्ण काल में इसी लोग अर्थात शरीर में प्रायह नश्ठ हो जाता है इस सीमा रेखा को कैसे पार किया जाए क्या इस विशेश्थ स्थल पर पहुँच कर सभी नश्ठ हो जाते है श्री कृष्ण कहते है नहीं जो मेरा आश्रित है मेरा प्रियभक्त है अनन्य सखा है वो नश्ठ नहीं होता वो ही ये पुरातन योग अब मैंने तेरे लिए वर्न किया है क्यूंकि तू मेरा भक्त और सखा है और ये योग उत्तम रहसे पूर्ण है अरजुन क्षत्री श्रेणी का साधक था राजर्ष की अवस्था वाला था जहां रिद्धियों सिद्धियों के थपेड़े में साधक नश्ठ हो जाता है इस काल में भी योग कल्यान की मुद्रा में ही है किन्तु प्रायर साधक यहां पहुँचकर लड़ खड़ा जाते हैं ऐसा अविनाशी किन्तु रासिमय योग श्री कृष्ण ने अरजुन से कहा क्योंके नश्ठ होने की अवस्था में अरजुन था ही क्यूं कहा इसलिए कि तू मेरा भाक्त है अनन्य भाव से मेरे आश्रित है प्रिय है, सखा है जिस परमात्मा की हमें चाह है वो सद्गुरू प्रमात्मा आत्मा से अभिन होकर जब निर्देशन देने लगे तब ही वास्तवित भजन आरंभ होता है यहां प्रेरक की अवस्था में प्रमात्मा और सद्गुरू एक दूसरे के परियाये है जिस सता पर हम खड़े हैं उसी स्तर पर जब स्वयम प्रभु हिर्दे में उतर आएं रोक थाम करने लगें डगमगाने पर संभालें तब ही मन वश में हो पाता है मन बस खोई तब ही जब प्रेरक प्रभु बरजे जब तक इष्ट देव रथी होकर आत्मा से अभिन होकर प्रेरक के रूप में खड़े नहीं हो जाते तब तक सही मात्रा में इस पत्में प्रवेश ही नहीं होता वो साधक प्रत्याशी अवश्य है लेकिन भजन उसके पास कहा पूज्य गुरु देव भगवान कहा करते थे हो हम कई बार नश्ट होते होते बच गए भगवान ने ही बचा लिया भगवान ने ऐसे समझाया ये कहा हमने पूछा माराज जी क्या भगवान भी बोलते हैं बातचीत करते हैं बोले हाँ हो भगवान ऐसे बतियावत है जैसे हम तुम बतियाई हमें उदासी हुई और आश्चरे भी कि भगवान कैसे बोलते होंगे ये तो बड़ी नई बात है कुछ देर बाद महराज जी बोले काहे घबडाता है तो हूंसे बतियाई हैं अक्षर शह सत्य था उनका कथन और यही सक्ष्य भाव है सक्षा की तरह वे निराकरण करते रहें तभी इस नश्ठ होने वाली स्थिति से साधक पार हो पाता है अभी तक योगेश्वर श्री कृष्ण ने किसी महापुरुष द्वारा योग के आरंब इसमें आने वाले व्य आस्ता बताया इस पर अर्जुन ने प्रश्न किया अर्जुन उवाज भगवान आपका जन्म तो अपरम अब हुआ है और मेरे अंदर सुरा का संचार बहुत पुराना है तो मैं कैसे मालनूं कि इस योग को भजन के आदि में आप नहीं कहा था इस पर योगेश्वर श्री कृष्ण महाराज बोले श्री भगवान वाज बहुनि मेव्यती तानि जन्मानि तवचार जुन तान्यहं वेदसर्वानि नत्वं वेथ परंतप अर्जुन मेरे और तेरे बहुत से जन्म हो चुके हैं हे परंतप उन सब को तू नहीं जानता किन्तु मैं जानता हूँ साधक नहीं जानता स्वरूपस्त महापुरुष जानता है अव्यक्त की स्थितिवाला जानता है क्या आप सब की तरह पैदा होते हैं श्री कृष्ण कहते हैं नहीं स्वरूप की प्राप्ति शरीर प्राप्ति से भिन्न है मेरा जन्म इन आखों से नहीं देखा जा सकता मैं अजन्मा अव्यक्त शाश्वत होते हुए भी शरीर के आधार वाला हूँ अवधू जीवत में कर आशा मुए मुक्ति गुरु कहे स्वार्थी जूठा देविश्वासा शरीर के रहते ही उस परम तत्व में प्रवेश पाया जाता है लेश मात्र भी कमी है तो जन्म लेना पड़ता है अभी तक अर्जुन श्री कृष्ण को अपने समान देहधारी समझता है वो अंतरंग प्रश्ण रखता है क्या आपका जन्म वैसा ही है जैसा सबका है क्या आप भी शरीरों की तरह पैदा होते हैं श्री कृष्ण कहते हैं अजो पिसन अव्ययात्मा भूताना मीश्वरों पिसन प्रकृतिम स्वाम धिश्ठाय संभवाम्यात्म मायया मैं विनाश रहित पुनह जन्म रहित और समस्त प्राणियों के स्वर में संचारित होने पर भी अपनी प्रकृति को आधीन करके आत्म माया से प्रकट होता हूं एक माया तो अविद्या है जो प्रकृति में ही विश्वास दिलाती है नीच एवं अधम योनियों का कारण बनती है दूसरी माया है आत्म माया जो आत्मा में प्रवेश्च दिलाती है स्वरूप के जन्म का कारण बनती है इसी को योग माया भी कहते है जिससे हम विलग है उस शाश्वत स्वरूप से ये जोडती है मिलन कराती है उस आत्मिक प्रकृतिया द्वारा मैं अपनी त्रिगुण मायी प्रकृति को अधीन करके ही प्रकट होता हूं प्राया लोग कहते हैं कि भगवान का अवतार होगा तो दर्शन कर लेंगे श्री कृष्ण कहते हैं कि ऐसा कुछ नहीं होता कि कोई दूसरा देख सके स्वरूप का जन्म पिंड रूप में नहीं होता श्री कृष्ण कहते हैं योग साधना द्वारा आत्म माया द्वारा अपनी त्रिगुण माई प्रकृति को स्ववश करके मैं क्रमशा प्रकट होता हूं लेकिन किन परिस्थितियों में हे अरजुन जब जब परम धर्म परमात्मा के लिए हिर्दय ग्लानी से भर जाता है जब अधर्म की व्रिद्धि से भाविक पार पाते नहीं देखता तब मैं आत्मा को रचने लगता हूँ जब आपका हिर्दय अनुराग से पूरित हो जाए उस शाश्वत धर्म के लिए गदगद गिरा नयन बह नीरा की स्थिति आ जाए जब प्रयत्म करके भी अनुरागी अधर्म का पार नहीं पाता ऐसी परिस्थिति में मैं अपने स्वरूप को रच्ता हूँ अर्थात भगवान का आविर भाव केवल अनुरागी के लिए है और ये अवतार किसी भाग्यवान साधक के अंतराल में होता है आप प्रकट होकर करते क्या है परित्राणाय साधुनाम विनाशाय चदुष्कृताम धर्मसंस्था पनार्थाय। संभवामि युगे युगे अर्जुन साधुनाम परित्राणाय परमसाध्य एक मात्र परमात्मा है जिसे साध लेने पर कुछ भी साधना शेश नहीं रह जाती उस साध्य में प्रवेश दिलाने वाले विवेक, वईराग्य, शम्दम इत्यादी दैवी संपत को निर्विग्न प्रवाहित करने के लिए तथा दुष्कृताम जिससे दुशित कारिय रूप लेते हैं उन कामक्रोध, रागद्वएशादी, विजातिय प्रवृत्तियों को समूल नश्च करने के लिए तथा धर्म को भली प्रकार स्थिर करने के लिए मैं युग-युग में प्रकट होता हूँ युग का तातपर ये सत-युग, त्रेता, द्वापर में नहीं युग-धर्मों का उतार चड़ाव मनुश्यों के स्वभाव पर है युग-धर्म सदई रहे हैं मानस में संकेत है नित युग-धर्म हो ही सब केरे, हिर्दय राम माया के प्रेरे युग-धर्म सभी के हिर्दय में नित्य होते रहते हैं अविद्या से नहीं, बलकि विद्या से राम माया के प्रेर्णा से हिर्दय में होते हैं जिसे प्रस्तुत श्लोक में आत्म माया कहा गया है वही है राम माया हिर्दय में राम की स्थित दिला देने वाली राम से प्रेरित है वो विद्या कैसे समझा जाए कि अब कौन सा युग कारिय कर रहा है तो सुद्ध सत्व समता विज्ञाना कृत प्रभाव प्रसन मन जाना जब हिदय में शुद्ध सत्व कुण ही कारियरत हो राजस तथा तामस दोनों गुण शांत हो जाए विशमताएं समाप्त हो गई हो जिसका किसी से द्वेश न हो विज्ञान हो अर्थात इश्ट से निर्देशन लेने और उस पर टिकने की ख्षमता हो मन में प्रसनता का पूर्ण संचार हो जब ऐसी योगिता आ जाए तो सत्युग में प्रवेश मिल गया इसी प्रकार दो अन्य युगों का वर्णन किया और अंत में तामस बहुत रजो गुण थोरा कली प्रभाव विरोध चहू ओरा तामस गुण भरपूर हो किंचित राजसी गुण भी उसमें हो चारों और वैर और विरोध हो तो ऐसा व्यक्ति कली युगीन है जब तामसी गुण कारी करता है तो मनुष्य में आलस्य, निद्रा, प्रमाद का बाहुल्य होता है वो करतव्य जानते हुए भी उसमें प्रवृत नहीं हो सकता निशिद्ध कर्म जानते हुए भी उससे निवृत्ति नहीं हो सकती इस प्रकार युग धर्मों का उतार चढ़ाव मनुष्यों की आंतरिक योग्यता पर निरभर है किसी ने इन योग्यताओं को चार युग कहा है तो कोई इन्हें ही चार वर्ण का नाम देता है तो कोई इन्हें ही अति उत्तम, उत्तम, मध्यम और निक्रिष्ट चार श्रेणी के साधक कहकर संबोधित करता है प्रत्येक युग में इश्ट साथ देते हैं हाँ उच्च श्रेणी में अनुकूलता की भरपूरता प्रतीत होती है निम्न युगों में सहयोग ख्षीन प्रतीत होता है संग्षेप में श्री कृष्ण कहते हैं कि साध्य वस्तु दिलाने वाले विवेक, वैराग इत्यादी को निर्विग्न प्रवाहित करने के लिए तथा दूशन के कारक, काम, क्रोध, राग, दुएश, इत्यादी का पूर्ण विनाश करने के लिए परम, धर्म, परमात्मा में स्थिर रखने के लिए मैं युग युग में अर्थात हर परिस्थिती हर श्रेणी में प्रकट होता हूँ बशर्ते की ग्लानी हो जब तक इश्ट समर्थन न दे तब तक आप समझ ही नहीं सकेंगे कि विकारों का विनाश हुआ अत्वा अभी कितना शेश है प्रवेश से पराकाष्ठा परियंत इश्ट हर श्रेणी में हर योग्यता के साथ रहते है उनका प्राकट ये अनुरागी के हिर्दय में होता है भागवान प्रकट है तब तो सभी दर्शन करते होंगे श्री कृष्ण कहते हैं नहीं जन्म कर्म चमेद्युव्यम एवं योवेत्ति तत्वतह चत्वादेहं पुनर्जन्म नैति मामेति सोर्जुन अर्जन मेरा वो जन्म अर्थात गलानी के साथ स्वरूप की रचना तथा मेरा कर्म अर्थात दुश्कृतियों के कारणों का विनाश साध्य वस्तु को दिलाने वाली ख्षमताओं का निर्दोश संचार धर्म की स्थिर्ता ये कर्म और जन्म दिव्य अर्थात अलौकिक है लौकिक नहीं है इन चर्म चक्षों से उसे देखा नहीं जा सकता मन बुद्धी से उसे मापा नहीं जा सकता जब इतना गूड है तो उसे देखता कौन है केवल यो वेति तत्व तहा केवल तत्वदर्शी ही मेरे जन्म और कर्म को देखता है और मेरा साक्षाद करके वो पुनर जन्म को नहीं प्राप्त होता बलके मुझे प्राप्त होता है जब तत्वदर्शी ही भगवान के जन्म और कारिय को देख पाता है तो लोग लाखों की संख्या में भीड लगाए क्यूं खड़े हैं कि कहीं अवतार होगा तो दर्शन करेंगे क्या आप तत्व दर्शी हैं महात्मा वेश में आज भी विविद तरीके से मुख्यता महात्मा वेश की आड में बहुत से लोग प्रचार करते फिरते हैं कि वे अवतार हैं या उनके दलाल प्रचार कर देते हैं लोग भेड की तरह अवतार को देखने तूट पड़ते किन्तु श्रीकृष्ण कहते हैं कि केवल तत्व दर्शी ही देख पाता है अब तत्व दर्शी किसे कहते हैं अध्याय दो में सत असत का निरणे देते हुए योगेश्वर श्रीकृष्ण ने बताया था कि अर्जुन असत वस्तु का अस्तित्व नहीं है और सत का तीनों कालों में कभी अभाव नहीं है तो क्या आप ऐसा कहते हैं बताया उन्होंने नहीं तत्व दर्शी ने इसे देखा न किसी भाशा विद ने देखा न किसी सम्रिध शाली ने देखा यहाँ पुनह बल देते हैं कि मेरा आविर भाव तो होता है लेकिन उसे तत्वदर्शी ही देख पाता है तत्वदर्शी एक प्रश्न है ऐसा कुछ नहीं कि पाँच तत्व हैं पचीस तत्व हैं इनकी गड़ना सीख ली और हो गए तत्वदर्शी श्री कृष्ण ने आगे बताया कि आत्मा ही परम तत्व है आत्मा परम से संयुक्त होकर परमात्मा हो जाता है आत्म साक्षात कार करने वाला ही इस आविर भाव को समझ पाता है सिद्ध है कि अवतार किसी विरही अनुरागी के हिर्दय में होता है आरंभ में उसे वो समझ नहीं पाता कि हमें कौन संकेत देता है कौन मार्क दर्शन करता है किन्तु परमतत्व परमात्मा के दर्शन के साथ ही वो देख पाता है, समझ पाता है और फिर शरीर को त्याग कर पुनर जन्म को प्राप्त नहीं होता श्री कृष्ण ने कहा कि मेरा जन्म दिव्य है इसे देखने वाला मुझे प्राप्त होता है तो लोगों ने उनकी मूर्ती बना ली पूजा करने लगे आकाश में कहीं उनके निवास की कल्पना कर ली ऐसा कुछ नहीं है उन महापुरुषों का आशे केवल इतना था कि यदि आप निर्धारिक कर्म करें तो पाएंगे कि आप भी दिव्य हैं आप जो हो सकते हैं वो मैं हो गया हूँ मैं आपकी संभावना हूँ आपका ही भविष्य हों अपने भीतर आप जिस दिन ऐसी पूर्टा पा लेंगे तो आप भी वही होंगे जो श्री कृष्ण है जो श्री कृष्ण का स्वरूप है वही आपका भी हो सकता है अवतार कहीं बाहर नहीं होता हाँ यदि अनुराग पूरित हिर्दय हो तो आपके भीतर भी अवतार की अनुभूती संभाव है वे आपको प्रोचसाहित करते हैं कि बहुत से लोग इस मार्ग पर चलकर मेरे स्वरूप को प्राप्त कर चुके हैं वीतराग भयक्रोधा मन्मया मामुपाश्रिताह बहवो ज्यानत पसा पूता मद्भाव मागता राग और विराग दोनों से परे वीतराग तथा इसी प्रकार भय अभय क्रोध अक्रोध दोनों से परे अनन्य भाव से अर्थात अहंकार रहित मेरे शरण हुए बहुत से लोग ज्यान तब से पवित्र होकर मेरे स्वरूप को प्राप्त हो चुके हैं अब ऐसा होने लगा हो ऐसी बात नहीं है ये विधान सदैव से रहा है बहुत से पुरुष इसी प्रकार से मेरे स्वरूप को प्राप्त हो चुके हैं किस प्रकार? जिन जिन का हिरदय अधर्म की वृद्धी देख कर परमात्मा के लिए ग्लानी से भर गया उस स्थिति में मैं अपने स्वरूप को रचता हूँ वे मेरे स्वरूप को प्राप्त होते हैं जिसे योगेश्वर शिरी कृष्ण ने तत्व दर्शन कहा था उसे ही अब ज्ञान कहते है परम तत्व है परमात्मा उसे प्रत्यक्ष दर्शन के साथ जानना ज्ञान है ऐसी जानकारी वाले ज्यानी मेरे स्वरूप को प्राप्त करते हैं यहां ये प्रश्न पूरा हो गया अब वे योग्यता के आधार पर भजने वालों का श्रेणी विभाजन करते हैं ये यथा माम प्रपध्यन्ते तांस्त थैव भजाम्यहं ममवर्त्मान वर्तन्ते मनुष्या पार्थ सर्वश्या पार्थ जो मुझे जितनी लगन से जैसा भजते हैं मैं भी उनको वैसा ही भजता हूँ उतनी ही मात्रा में सहयोग देता हूँ साधक की शद्धा ही कृपा बनकर उसे मिलती है इस रहस्य को जानकर सुधी जन संपूर्ण भाव से मेरे मार्ग के अनुसार ही बरतते हैं जैसा मैं बरतता हूँ जो मुझे प्रिय है वैसा ही आचरण करते हैं जो मैं करारा चाहता हूँ वही करते हैं भगवान कैसे भजते हैं? वे रथी बनकर खड़े हो जाते हैं साथ चलने लगते हैं यही उनका भजना है दूशित जिनसे पैदा होते हैं उनका विनाश करने के लिए वे खड़े हो जाते हैं सत्य में प्रवेश दिलाने वाले सदगुणों का परित्रान करने के लिए वे खड़े हो जाते हैं और हर कदम पर सावधान न करें तब तक कोई कैसा ही भजनानंदी क्यों न हो लाख आख मूंदे, लाख प्रयक्न करे वो इस प्रकृति के द्वंद्व से पार नहीं हो सकता वो कैसे समझेगा कि हम कितनी दूरी तै कर चुके कितना शेश है इश्ठ ही आत्मा से अभिन होकर खड़े हो जाते हैं और उसका मार्ग दर्शन करते हैं कि तुम यहां पर हो, ऐसे करो, ऐसे चलो इस प्रकार प्रकृति की खाई पाटते हुए शनई शनई आगे बढ़ाते हुए स्वरूप में प्रवेश दिला देंगे भजन तो साधक को ही करना पड़ता है किन्तु उसके द्वारा इस पत में जो दूरी तय होती है वो इश्ठ की देन है ऐसा जानकर सभी मनुष्य सर्वतो भावेइन मेरा अनुसरन करते हैं किस प्रकार वेपर रगते हैं? कांशन्त कर्मनाम सिद्धिम यजन्त इह देवताह क्षिप्रम ही मानुषे दो के सिद्धिर भवति कर्म जाँ वेपरुष इस मनुष्य शरीर में कर्मों की सिद्धि चाहते हुए देवताओं को पूछते हैं कर्म कौन सा? श्री कृष्ट ने कहा अर्जुन तो नियत कर्म कर्म नियत कर्म क्या है? यग्य की प्रक्रिया ही कर्म है यग्य क्या है? साधना की विद्विशेश जिसमें श्वास प्रश्वास का हवन इंद्रियों के बहिर मुखी प्रवाह को संयमागनी में हवन किया जाता है जिसका परिणाम है परमात्मा कर्म का शुद्ध अर्थ है आराधना जिसका स्वरूप इसी अध्याय में आगे मिलेगा इस आराधना का परिणाम क्या है? संसिद्धिम परम सिद्धि परमात्मा यान्ति ब्रह्म सनातनम शाश्वत ब्रह्म में प्रवेश परम नईशकर्म्य की स्थिति श्री कृष्ण कहते हैं मेरे अनुसार बरतने वाले लोग इस मनुष्य लोग में कर्म के परिणाम परम नईशकर्म सिद्धि के लिए देवताओं को पूछते हैं अर्था दैवी संपद को बलवती बनाते हैं तीसरे अध्याय में उन्होंने बताया था कि इस यग्य द्वारा तुम देवताओं की वृद्धि करो दैवी संपद को बलवती बनाओ जियों जियों हृदय देश में वो दैवी संपद उन्नत होगी त्यों ही त्यों तुम्हारी उन्नती होगी इस प्रकार परस पर उन्नती करते हुए परम श्रे को प्राप्त हो जाओ अंत तक उन्नती करते जाने की ये अंतह क्रिया है इसी पर बल देते हुए श्री कृष्ण कहते हैं कि मेरे अनुकूल बरतने वाले लोग इस मनुश्य शरीर में कर्मों की सिद्धि चाहते हुए दैवी संपत को बल्वती बनाते हैं जिससे वो नैशकर्मी सिद्धि शीग्र ही होती है वो असफल नहीं होती सफल ही होती है शीग्र का तात्परिय क्या कर्म में प्रवृत्ति होते ही तत्खण ये परमसिद्धि मिल जाती है श्री कृष्ण कहते हैं नहीं इस सोपान पर क्रमशह चड़ने का विधान है कोई छलांग लगा कर भावाती द्यान जैसा चमतकार नहीं होता इस पर देखें चातुर्वर्ण्यम् मयास्रिष्टम् गुणकर्म विभागश्य तस्यकर्तारम पिमाम् विध्यकर्तारमव्ययम् अर्जुन चातुर्वर्ण्यम् मयास्रिष्टम् चार वर्णों की रचना मैंने की तो क्या मनुश्यों को चार भागों में बाड़ती या श्री कृष्ण कहते हैं नहीं गुण कर्म विभागश्य गुणों के माध्यम से कर्म को चार भागों में बाटा गुण एक पहमाना है माप दंड है तामसी गुण होगा तो आलस्य, निद्रा, प्रमाद कर्म में न प्रवृत्त होने का स्वभाव जानते हुए भी अकर्तव्य से निवृत्ति न हो पाने की विवश्टा रहेगी ऐसी अवस्था में साधन आरंभ कैसे करें दो गंटे आप आराधना में बैठते हैं इस कर्म के लिए प्रेत्शील होना चाहते हैं किन्तु दस मिनट भी अपने पक्ष में नहीं पाते शरीर अवश्य बैठा है लेकिन जिस मन को बैठना चाहिए वो हवा से बातें कर रहा है कुतरकों का जाल बुन रहा है तरंग पर तरंग चाहिए तो आप बैठे क्यों है? समय क्यों नश्ट करते हैं? उस समय केवल परिचरियात्मकम, कर्म, शूद्रस्यापी, स्वभावजम जो महापुरुष अव्यक्त की स्थिती वाले हैं अविनाशी तत्व में स्थित हैं उनकी तथा इस पथ पर अग्रसर अपने से उन्नत लोगों की सेवा में लग जाओ इससे दूशित संसकार शमन होते जाएंगे साधना में प्रवेश दिलाने वाले संसकार सबल होते जाएंगे क्रमशह तामसी गुण नियून होने पर राजसी गुणों की प्रधानता तथा सात्विक गुण के स्वल्प संचार के साथ साधक की क्षमता वैश श्रेणी की हो जाती है। उस समय वही साधक इंद्रिय सैयम आत्मिक संपत्ति का संग्र स्वभावता करने लगेगा। कर्म करते करते उसी साधक में सात्विक गुणों का बाहुल्य हो जाएगा। राजसी गुण कम रह जाएंगे, तामसी गुण शांत रहेंगे। उस समय वही साधक क्षत्री श्रेणी में प्रवेश पालेगा। शौरिय कर्म में प्रव्रित रहने की क्षमता, पीछे नहटने का स्वभाव, सब भावों पर स्वामी भाव, प्रकृति के तीनों गुणों को काटने की क्षमता उसके स्वभाव में डाल जाएगे। वही कर्म और सूक्ष्म होने पर मात्र सात्विक गुण कारियरत रह जाने पर मन का शमन, इंद्रियों का दमन, एकाग्रता, सरलता, ध्यान, समाधी, ईश्वरी निर्देश, आस्तिकता, इत्यादी ब्रह्म में प्रवेश दिलाने वाली स्वभाविक शमता के साथ वही साधक ब्रह्मन श्रेणी का कहा जाता है, यह ब्रह्मन श्रेणी के कर्म की निम्नतम सीमा है, जब वही साधक ब्रह्म में स्थित हो जाता है, उस अंतिम सीमा में वो स्वयम में न ब्रह्मन रहता है, न क्षत्रिये, न वैश्ये, न शूत्र, किन्तु दूसरूं के मार्ग द उची नीची चार सीड़ियों में बाटा, किसी योगेश्वर ने बाटा, अव्यत स्थिति वाले बहापुरुष ने बाटा, उसके करता मुझ अविनाशी को अकरता ही जान, क्यूं? क्योंकि कर्मों के फल में मेरी स्प्रिहा नहीं, कर्मों का फल क्या है? श्री कृष्ण ने पीछे बताया था, कि यग्ये जिससे पूरा होता है, उस क्रिया का नाम कर्म है, और पूर्तिकाल में यग्ये जिसकी रचना करता है, उस ज्ञाना मृत को पान करने वाला शाश्वत सनातन ब्रह्म में प्रवेश पा लेता है, कर्म का परिडाम है परमात्मा उस परमात्मा की चाहा भी अब मुझे नहीं है क्योंकि वो मुझे से भिन नहीं है मैं अव्यक्त स्वरूप हूँ उसी की स्थितिवाला हूँ अब आगे कोई सत्ता नहीं जिसके लिए इस कारी पर सने रखू इसलिए कर्म मुझे लिपायमान नहीं करते और इसी स्तर से जो भी मुझे जानता है अर्थाद जो कर्मों के परिडाम परमात्मा को प्राप्त कर लेता है उसे भी कर्म नहीं बांधते जैसे श्री कृष्ण वैसे उस स्तर से जानने वाला महापुरश एवं ज्यात्वा क्रितम कर्म पूर्वै रपिमु मुक्षुभी कुरु कर्मै वतस्मात्वम पूर्वै पूर्वतरम क्रितम अर्जुन पहले होने वाले मुक्ष की इच्छा वाले पूरुशों द्वारा भी यही जानकर कर्म किया गया क्या जानकर यही कि जब कर्मों का परिणाम परमात्मा भिन न रह जाए कर्मों के परिडाम परमात्मा की स्प्रिया न रह जाने पर उस पुरुष को कर्म नहीं बांधते श्री कृष्ण इसी स्थिति वाले हैं इसलिए वे कर्म से लिपाय मान नहीं होते और उसी इस तर से हम जान लेंगे तो हमें भी कर्म नहीं बांधेगा जैसा श्री कृष्ण ठीक उसी स्तर से जो भी जान लेगा वैसा ही वो पुरुष भी कर्म बंधत से मुक्त हो जाएगा अब श्री कृष्ण भगवान, महात्मा, अव्यक्त, योगेश्वर या महायोगेश्वर जो भी रहे हों वो स्वरूप सब के लिए है यही समझ कर पहले के मुमुक्ष पुरुषों ने, मुक्ष की इच्छा वाले पुरुषों ने कर्म पर कदम रखा इसलिए अर्जुन, तू भी पूर्वजों द्वारा सदा से किये हुए इसी कर्म को कर्म, यही कल्याण का एक मात्र मार्ग है अभी तक योगेश्वर श्री कृष्ट ने कर्म करने पर बल दिया किन्तु यह स्पष्ट नहीं किया कि कर्म क्या है अध्याय दो में उन्होंने कर्म का नाम मात्र लिया कि अब इसी को तू निश्काम कर्म के विशय में सुन उसकी विशेष्टाओं का वरणन किया कि यह जन्म मरण के महान भहे से रक्षा करता है कर्म करते समय सावधानी का वरणन किया लेकिन यह नहीं बताया कि कर्म क्या है अध्यायतीन में उन्होंने कहा कि ग्यान मार्ग अच्छा लगे या निश्काम कर्म योग कर्म तो करना ही पड़ेगा न कर्मों को त्यागने से कोई ग्यानी होता है और न कर्म को न आरम करने से कोई निश्कर्मी हठ वश जो नहीं करते वे दम भी है इसलिए मन से इंद्रियों को वश में करके कर्म कर कौन सा कर्म करें? तो बताया नियत कर्म कर अब ये निर्धारित कर्म है कौन? तो बोले यग्य की प्रक्रिया ही नियत कर्म है एक नवीन प्रशन दिया कि यग्य क्या है जिसे करें तो कर्म हो जाए वहाँ भी यग्य की उत्पत्ति बताई उसकी विशेष्टाओं का वर्णन किया किन्तु यग्य नहीं बताया जिससे कर्म को समझा जा सके अभी तक ये स्पष्ट नहीं हुआ कि कर्म क्या है अब कहते हैं कि अर्जुन कर्म क्या है अकर्म क्या है इस विशे में बड़े-बड़े विद्वान भी मोहित है उसे भली प्रकार समझ लेना चाहिए किन्कर्म किमकर्मेती कवयो प्यत्र मोहिताह तत्ते कर्म प्रवक्षामी यजग्यात्वा मुक्ष्य से शुभा कर्म क्या है और अकर्म क्या है इस विशे में बुद्धिमान पुरुष भी मोहित है इसलिए मैं वो कर्म तेरे लिए अच्छी तरह से कहूँगा जिसे जान कर तू अशुभात मोक्ष्य से अशुभ अर्थात संसार बंधन से भली प्रकार छूट जाएगा कर्म कोई ऐसी वस्तु है जो संसार बंधन से मुक्ति दिलाती है इसी कर्म को जानने के लिए श्री कृष्ण पुना बल देते हैं कर्मनो यपि बोधव्यम बोधव्यम चविकर्मना अकर्मनस चबोधव्यम गहना कर्मनो गति है कर्म का स्वरूब भी जानना चाहिए अकर्म का स्वरूब भी समझना चाहिए और विकर्म अर्थात विकल्प शून ने विशेश कर्म जो आप्त पुरुषों द्वारा होता है उसे भी जानना चाहिए क्योंके कर्म की गती गहन है कतिपए लोगों ने विकर्म का अर्थ निशिद कर्म, मन लगा कर किया गया कर्म इत्यादी किया है वस्तुतह यहां वी उपसर्ग विशिष्टता का दियो तक है प्राप्ति के पश्चात महापुरुषों के कर्म विकल्प शूनने होते हैं आत्म स्थित, आत्म त्रिप्त, आत्म काम महापुरशों को न तो कर्म करने से कोई लाब है और न छोड़ने से कोई हानी ही है फिर भी वे पीछे वालों के हित के लिए कर्म करते हैं ऐसा कर्म विकल्प शून्य है, विशुद्ध है और यही कर्म विकर्म कहलाता है उदाहरणार्थ गीता में जहां भी किसी कारी में वी उपसर्ग लगा है उसकी विशेष्टा का दियो तक है निश्क्रिष्टता का नहीं यथा योग युक्तो विशुद्धात्मा विजितात्मा जितेंद्रिया अभी आपने विकर्म देखा रहा कर्म और अकर्म जिसे अगले श्लोक में समझने का प्रयास करें यदि यहां कर्म अकर्म का विभाजन नहीं समझ सके तो कभी नहीं समझ सकेंगे कर्मन्य कर्मयः पश्षेद्ध अकर्मनिच कर्मयः सबुद्धिमान मनुष्षेशु सयुक्ता कृत्स्न कर्म कृत्ध जो पुरुष कर्म में अकर्म देखे कर्म माने आराधना अर्थात आराधना करे और ये भी समझे कि करने वाला मैं नहीं हूँ बलके गुणों की अवस्था ही चिंतन में हमें नियुक्त करता है मैं इश्ट द्वारा संचालित हूँ ऐसा देखे और जब इस प्रकार अकर्म देखने की क्षमता आ जाए मनुश्यों में बुद्धिमान है मनुश्यों में योगी है योग से युक्त बुद्धिवाला है और संपूर्ण कर्मों का करने वाला है उसके द्वारा कर्म करने में लेश मात्र भी तुरुटी नहीं रह जाती कर्म का अर्थ है भजन कर्म का अर्थ है योग साधना को भली प्रकार संपादित करना जिसका विशद वर्णन इसी अध्याय में आगे आ रहा है यहां कर्म और अकर्म का केवल विभाजन किया गया जिससे कर्म करते समझे लिए यस्यसर्वे समारंभाह काम संकल्प वर्जिताह ज्यानागनि दगध कर्मानं तमाहो पंडितं बुधाह अर्जुन यस्य सर्वे समारंभा जिस पुरुष के द्वारा संपूर्णता से आरंभ की हुई क्रिया काम संकल्प वर्जिताह क्रमशह उत्थान होते होते इतनी सूक्ष्म हो गई कि वासना और मन के संकल्प विकल्प से उपर उठ गई कामना और संकल्पों का निरोध होना मन की विजेतावस्था है अतह कर्म कोई ऐसी वस्तु है जो इस मन को कामना और संकल्प विकल्प से उपर उठा देता है उस समय ग्यान आगनी दग्द कर्माण अंतिम संकल्प के भी शमन के साथ जिसे हम नहीं जानते जिसे जानने के लिए हमें छुप थे उस परमात्मा की प्रत्यक्ष जानकारी हो जाती है क्रियात्मक पत्पर चलकर परमात्मा की प्रत्यक्ष जानकारी का नाम ही ज्यान है उस ज्यान के साथ ही दग्द कर्माणम कर्म सदा के लिए दग्द हो जाते हैं जिसे पाना था पालिया आगे कोई सत्ता नहीं जिसकी शोध करे इसलिए कर्म करके डھूने भी तो किसे उस जानकारी के साथ कर्म की आवशकता समाप्त हो जाती है ऐसी इस्थित वालों को ही बोधस्वरूप महापुरुषों ने पंडित कहकर संबोधित किया है उनकी जानकारी पूर्ण है ऐसी इस्थिति वाला महापुरुष करता क्या है रहता कैसे है उसकी रहनी पर प्रकाश डालते हैं क्यत्वा कर्मफला संगम नित्यत्रिप्तो निराश्रयह कर्मन्यभी प्रवृत्तो पी नईवकिन चित्करोती सह अर्जुन वह पुरुष सांसारिक आश्रय से रहित होकर नित्यवस्तु परमात्मा में ही त्रिप्त रहकर कर्मों के फल परमात्मा की आसक्ति को भी त्याक कर कर्म में अच्छी प्रकार बरतता हुआ भी कुछ नहीं करता निराशीर्यत चित्तात्मा त्यक्त सर्व परिक्रह शारीरं के वलं कर्मा खुर्वन्नापनोति किल्बिशं जिसने अंतह करण और शरीर को जीत लिया है भोगों की संपूर्ण सामग्री जिसने त्याक दी है ऐसे आशा रहित पुरुष का शरीर केवल कर्म करता दिखाई भर पड़ता है वस्तुता वो करता धरता कुछ नहीं इसलिए पाप को प्राप्त नहीं होता वो पूरुणत्व को प्राप्त है इसलिए आवा गमन को प्राप्त नहीं होता अपने आप जो कुछ भी प्राप्त हो उसी में संतुष्ट रहने वाला सुख दुख राग द्वेश और हर्ष शोकादी द्वंदों से परे विमत सरह इरश्या रहित तथा सिद्धी और असिद्धी में समभावाला पुरुष कर्मों को करके भी नहीं बंद था सिद्धी अर्थात जिसे पाना था वो अब भिन नहीं है और वो कभी विलग भी नहीं होगा इसलिए असिद्धी का भी भै नहीं है इस प्रकार सिद्धी और असिद्धी में समभावाला पुरुष कर्म करके भी नहीं बंद था कौन सा कर्म वो करता है वही नियत कर्म यग्गी की प्रक्रिया इसी को दोराते हुए कहते है गतसंगस्य मुक्तस्य ज्ञानावस्थितचेतसह यज्ञायाचरतह कर्म समग्रम प्रविलीयते अर्जुन यग्यायाचरतह कर्म यग्य का आचरण ही कर्म है और साक्षातकार का नाम ही ज्ञान है इस यग्य का आचरण करके साक्षातकार के साथ ग्यान में स्थित, संगदोश और आसक्ति से रहित मुक्त पुरुष के संपूर्ण कर्म भली प्रकार विलीन हो जाते हैं वे कर्म कोई परिणा मुत्पन नहीं कर पातें क्योंके कर्मों का फल परमात्मा उनसे भिंद नहीं रहे गया अब फल में कौन सा फल लगेगा इसलिए उन मुक्त पुरुषों को अपने लिए कर्म करने की आवश्यक्ता समाथ हो जाती है फिर भी लोक संग्रह के लिए वे कर करते ही हैं और करते हुए भी वे इन कर्मों से लिप्त नहीं होते जब करते हैं तो लिप्त क्यों नहीं होते इस पर कहते हैं ब्रह्मारपणम ब्रह्महविही ब्रह्माग्नव ब्रह्मनाहुतम ब्रह्मईवते नगंतव्यम ब्रह्मकर्मसमाधिना ऐसे मुक्त पुरुष का समर्पण ब्रह्म है हवी ब्रह्म है अगनी भी ब्रह्म ही है अर्थात ब्रह्म रूप अगनी में ब्रह्म रूपी करता द्वारा जो हवन किया जाता है वो भी ब्रह्म है ब्रह्म कर्म समाधिना जिसके कर्म ब्रह्म का स्पर्ष करके समाधिस्त हो चुके है उसमें विले हो चुके है ऐसे महापुरुष के लिए जो प्राप्त होने योग्य है वो भी ब्रह्म ही है वो करता धरता कुछ नहीं केवल लोक संग्रह के लिए कर्म में बरतता है ये तो प्राप्ति वाले महापुरुष के लक्षण है किन्तु कर्म में प्रवेश लेने वाले प्रारंभिक साधा कौन सा यग्य करते हैं अब यहां उसी यग्य को स्पष्ट करते हैं दैव मेवा परे यग्यम योगिन परियुपासते ब्रहमागनाव परे यग्यम यग्ये नईवो पचुहुवती गत शलोक में योगेश्वर श्रीकृष्ण ने परमात्म स्थित महापुरशों के यग्य का निरूपड किया किन्तु दूसरे योगी जो अभी उस तत्व में स्थित नहीं हुए हैं क्रिया में प्रवेश करने वाले हैं वे आरंब कहां से करें इस पर कहते हैं कि दूसरे योगी लोग दैवम यग्यम अर्थात दैवी संपद को अपने हिर्दय में बलवती बनाते हैं जिसके लिए ब्रह्मा का निर्देश था कि इस यग्य द्वारा तुम लोग देवताओं की उन्नती करो जियों जियों हिर्दय देश में दैवी संपद अर्जित होगी वही तुम्हारी प्रगती होगी और क्रमशह परसपर उन्नती करके परमश्रे को प्राप्त करो दैवी संपद को हिर्दय देश में बलवती बनाना प्रवेशिका श्रेणी के योगियों का यक्य है वो दैवी संपद अध्याय सोला के आरंभिक तीन श्लोकों में वर्णित है जो हैं तो सब में केवल महत्व पूर्ण करतव्य समझ कर उनकी जागरती करें उनमें लगें इन्ही को इंगित करते हुए योगेश्वर ने कहा कि अर्जुन तु शोक मत कर क्योंकि तु दैवी संपद को प्राप्त हुआ है तु मुझ में निवास करेगा मेरे ही शाश्वत सुरूप को प्राप्त करेगा क्योंकि ये दैवी संपद परम कल्यान के लिए ही है और इसके विपरीत आसुरी संपद नीच और अधम योनियों का कारण है इसी आसुरी संपद का हवन होने लगता है इसलिए ये यग्य है और यहीं से यग्य का आरंभ है दूसरे योगी ब्रहमागनव परब्रहम परमात्म रूप अगनी में यग्य के द्वारा ही यग्य का अनुष्ठान करते है श्री कृष्ण ने आगे बताया कि इस शरीर में अधियग्य मैं हूँ यग्यों का अधिश्ठाता अर्थात यग्य जिसमें विलय होते हैं वो पुरुष मैं हूँ श्री कृष्ण एक योगी थे सद्गुरू थे इस प्रकार दूसरे योगी जन ब्रह्म रूपी अग्णी में यग्य अर्थात यग्य स्वरूप सद्गुरू को उद्देश्य बना कर यग्य का अनुष्ठान करते हैं सारान्षतह सद्गुरू के स्वरू का त्यान करते हैं श्रोत्रादीनी इंद्रिया अन्यन्ये सैयमा अग्निशु जुहवती शब्दादीन विशयानन्य इंद्रिया अग्निशु जुहवती अन्य योगी जन्षोत्रादिक अर्थात शोत्र नेत्र त्वचा जिव्वा नासिका सब इंद्रियों को सैयम रूपी अग्नि में हवन करते हैं अर्थात इंद्रियों को विश्यों से समेट कर सैयत कर लेते हैं यहां आग नहीं जलती जैसे अगनी में डालने से हरवस्त भस्म साथ हो जाती है ठीक इसी प्रकार सैयम ही एक अगनी है जो इंद्रियों के संपूरुन बहिर मुखी प्रवाह को दगध कर देता है दूसरे योगी लोग शब्दादिक अर्थात शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध विश्यों को इंद्रिय रूपी अगनी में हवन कर देते अर्थात उनका आशय बदल कर साधना परक बना लेते साधक को संसार में रहकर ही तो बजन करना है सांसारिक लोगों के भले बुरे शब्द उससे टकराते ही रहते विश्यों तेजक ऐसे शब्दों को सुनते ही साधक उनके आशय को योग, वैराग्य सहायक, वैराग्यों तेजक भावों में बदल कर इंद्रिय रूपी अगनी में हवन कर देते हैं जैसे कि एक बार अर्जुन अपने चिंतन में रत था अकसमात उसके करन कोहरों में संगीत लहरी जंजना उठे उसने सिर उठा कर देखा, तो उर्वशी खड़ी थी जो एक वेश्या थी सभी उसके रूप पर मुग्द हो जूम रहे थे किन्तु अर्जुन ने उसे स्नेहिल द्रिष्टि से मात्रीवद देखा उस शब्द रूप से मिलने वाले विकार विलीन हो गए इंद्रियों के अंतराल में ही समाहित हो गए यहां इंद्रिय ही अग्णी है अगनी में डाली हुई वस्तु जैसे भस्म साथ हो जाती है उसी प्रकार आशय बदलकर इश्ट के अनकूल ढाल लेने पर विश्योत तेजक, रूप, रस, गंध, स्पर्श और शब्द भी भस्म हो जाते हैं साधक पर कुप्रभाव नहीं डाल पाते साधक इन शब्दादिकों में रुच नहीं लेता, इने ग्रहन नहीं करता इन शब्द एक ही साधक की उँची नीची अवस्थाए हैं एक ही यग्यकरता का उँचा नीचा स्तर है न कि अपरे अपरे कहने से कोई अलग अलग यग्य अभी तक योगेश्वर ने जिस यग्गी की चर्चा की उसमें क्रमशह दैवी संपत को अरजित किया जाता है इंद्रियों की संपूर्ण चेश्टाओं का सैयम किया जाता है बलात विश्वत तेजक शब्दादिकों के टकराने पर भी उनका आशय बदल कर उनसे बचा जाता है इससे उन्नत अवस्था होने पर दूसरे योगी जन संपूर्ण इंद्रियों की चेश्टाओं तथा प्राण के व्यापार को साक्षात कारसहित ग्यान से प्रकाशित परमात्म स्थिति रूपी योगागनी में हवन करते हैं जब सैयम की पकड़ आत्मा के साथ तद्रूप हो जाती है प्राण और इंद्रियों का व्यापार भी शान्त हो जाता है उस समय विश्यू को उद्धीप्त करने वाली और इष्ट में प्रवृत्त दिलाने वाली दोनों धाराएं आत्मसात हो जाती है परमात्मा में स्थित्य मिल जाती है यग्य का परिडाम निकल आता है यह है यग्य की पराकाष्टा जिस परमात्मा को पाना था उसी में स्थिति आ गई तो शेश क्या रहा पुनह योगेश्वर शिरी कृष्ण यग्ये को भली प्रकार समझाते हैं ध्रव्य यग्यास्त पो यग्या योग यग्यास्त था परे स्वाध्या यग्यान यग्यास्त यतय संशित व्रता अनेक लोग द्रव्य यग्य करते हैं अर्थात आत्म पत्मे महापुर्षों की सेवा में पत्र पुष्प अर्पन करते हैं वे समर्पन के साथ महापुर्षों की सेवा में द्रव्य लगाते हैं श्री कृष्णा आगे कहते हैं कि भक्ति भाव से पत्र, पुष्प, फल, जल जो कुछ भी मुझे देता है उसे मैं खाता हूं और उसका परम कल्यान स्रिजन करने वाला होता हूं ये भी यग्य ही है हर आत्मा की सेवा करना, भूले हुए को आत्म पत्र पर लाना द्रव यग्य है क्योंकि प्राकृतिक संस्कारों को जलाने में समर्थ है इसी प्रकार कई पुरुष, तपो यग्या, स्वधर्म पालन में इंद्रियों को तपाते है अर्थात, स्वभाव से उत्पन, क्षमता के अनुसार, यग्य की निम्न और उन्नत अवस्थाओं के बीच तपते है इसी पत्की अलपग्यता में पहली श्रेडी का साधक शूद्र, परिचरिया द्वारा वैश्य, दैवी संपद के संग्रह द्वारा क्षत्रिय, काम, क्रोधादी के उन्मूलन द्वारा और ब्रहमन, ब्रह्म में प्रवेश की योग्यता के स्तर से इंद्रियों को तपाता है सब को एक जैसा परिश्रम करना पड़ता है वास्तों में यग्य एक ही है अवस्था के अनुसार उंची नीची श्रिणिया गुजरती जाती है पुज्य महराजी कहते थे मन सहित इंद्रियों और शरीर को लक्ष के अनुरूप तपाना ही तब कहलाता है ये लक्ष से दूर भागेंगे, इन्हें समेट कर उधर ही लगाओ अनेक पुरुष योग यग्य का आचरण करते हैं प्रकृती में भटकती हुई आत्मा का प्रकृती से परे परमात्मा से मिलन का नाम योग है योग की परिभाशा अध्याय छे बटाते इसमें द्रिश्ट अव्य है सामान्यतह दो वस्तूओं का मिलन योग कहलाता है कागस से कलम मिल गया, थाली और मेज मिल गये, तो क्या योग हो गया? नहीं, ये तो पंच भूतों से निर्मित पदार्थ है एक ही है, दो कहां? दो प्रकृती और पुरुष है प्रकृती में इस्थित आत्मा अपने ही शाश्वत रूप परमात्मा में प्रवेश पा जाता है तो प्रकृती पुरुष में विलीन हो जाती है यही योग है अता अनेक पुरुष इस मिलन में सहायक, शम, दम, इत्यादी नियमों का भली प्रकार आचरण करते है योग यग्य करने वाले तथा अहिंसादी तीक्ष्ण व्रतों से युक्त, यत्नशील पुरुष, स्वाध्याय ज्ञान यग्याश्च, स्वयम का अध्ययन, स्वरूप का अध्ययन करने वाले ज्ञान यग्य के करता है यहाँ योग के अंगों, अर्थात यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधी इनको अहिंसादी तीक्ष्ण व्रतों से निर्दिष्ट किया गया है अनेक लोग स्वाध्याय करते हैं, पुस्तक पढ़ना तो स्वाध्याय का आरंभिक स्तरमात्र है विशुद्ध स्वाध्याय है, स्वयम का अध्ययन, जिससे स्वस्वरूप की उपलब्धे होती है जिसका परिडाम है ज्ञान, अर्थात, साक्षात का यग्य का अगला चरण बताते हैं अपाले जुह्वति प्राणम प्राणे पानम तथा परे प्राणा पानगती रुद्वा प्राणाया मपरायना बहुत से योगी अपान वायू में प्राण वायू का हवन करते हैं और उसी प्रकार प्राण वायू में अपान वायू का हवन करते हैं इससे सूक्ष्म अवस्था हो जाने पर अन्य योगी जन प्राण और अपान दोनों की गती रोक कर प्राणायाम के पराया हो जाते हैं जिसे श्री कृष्ण प्राण अपान कहते हैं उसी को महात्मा बुद्ध अनापान कहते हैं इसी को उन्होंने श्वास प्रश्वास भी कहा है प्राण वो श्वास है जिसे आप भी तरखीशते हैं और अपान वो श्वास है जिसे आप बाहर छोड़ते हैं योगियों की अनुभूती है कि आप श्वास के साथ बाय वायुमंडल के संकल्प भी ग्रहन करते हैं और प्रश्वास में इसी प्रकार आंतरिक भले बुरे चिंतन की लहर फेटते रहते हैं बाय किसी संकल्प का ग्रहन न करना प्राण का हवन है तथा भीतर संकल्पों को न उठने देना अपान का हवन है नभीतर से किसी संकल्ब का स्फुरण हो और ना ही बाह्य दुनिया में चलने वाले चिंतन अंदर छोब उत्पन कर पाएं इस प्रकार प्राण और अपान दोनों की गति सम हो जाने पर प्राणों का याम अर्थात निरोध हो जाता है यही प्राणायाम है यह मन की विज्टावस्था है प्राणों का रुकना और मन का रुकना एक ही बात है प्रत्येक महापुरुष ने इस प्रकरण को लिया है वेदों में इसका उलेक है चत्वारी वाक पारमिता पदानी इसी को पुझ्य महराज जी कहा करते थे हो एक ही नाम को चार श्रेणियों से जपा जाता है बैखरी, मध्यमा, पश्यंती और परा बैखरी उसे कहते हैं जो व्यक्त हो जाए नाम का इस प्रकार उचारण हो कि आप सुने और बाहर कोई बैठा हो तो उसे भी सुनाई पड़े मध्यमा अर्थाद मध्यम स्वर में जप जिसे केवल आप ही सुने बगल में बैठा हुआ व्यक्ति भी उस उचारण को सुन न सके ये उचारण कंठ से होता है धीरे धीरे नाम की धुन बन जाती है डोर लग जाती है साधना और सुक्ष्म हो जाने पर पश्यन्ती अर्थाद नाम देखने की अवस्था आ जाती है फिर नाम को जपा नहीं जाता यही नाम श्वास में ड़ल जाता है मन को द्रिष्टा बना कर खड़ा कर दें देखते बर रहें कि सांस कहती क्या है सांस आती है कब बाहर निकलती है कब कहती है क्या महापुरशों का कहना है कि ये सांस नाम के सिवाए और कुछ कहती ही नहीं साधक नाम का जप नहीं करता केवल उससे उठने वाली धुन को सुनता है सांस को देखता भर है इसलिए इसे पश्यंती कहते है पश्यंती में मन को द्रिष्टा के रूप में खड़ा करना पड़ता है किन्तु साधन और उन्नत हो जाने पर सुनना भी नहीं पड़ता एक बार सुरत लगा भर दे स्वतह सुना ही देगा जप न जप आवे अपने से आवे न स्वयं जपो न मन को सुनने के लिए बात दे करो और जप चलता रहे इसी का नाम है अजपा ऐसा नहीं कि जप प्रारंब ही न करे और आगई अजपा यदि किसी ने जप नहीं प्रारंब किया तो अजपा नाम की कोई वस्त भी उसके पास नहीं होगी अजपा का अर्थ है हम न जपे किन्तु जाप हमारा साथ न छोड़े एक बार सुरत का काटा लगा भर दे तो जप प्रवाहित हो जाए और अनवरत चलता रहे इस स्वभाविक जप का नाम है अजपा और यही है परावाणी का जप ये प्रकृति से परे तत्व परमात्मा में प्रवेश्ट दिलाती है इसके आगे वाणी में कोई परिवर्तन नहीं है परम का दिगदर्शन करा के उसी में विलीन हो जाती है इसलिए इसे परा कहते है मन श्वास के साथ जुड़ा है जब श्वास पर दिश्टी है श्वास में नाम ढल चुका है भीतर से न तो किसी संकल्प का उत्थान है औरना बाय वायु मंडल के संकल्प भीतर प्रवेश कर पाते है यही मन पर विजय की अवस्था है इसी के साथ यग्य का परिडाम निकलाता है दूसरे नियमित आहार करने वाले प्राण को प्राणों में ही हवन करते है पूझ्य महराज जी कहा करते थे कि योगी का आहार द्रण, आसन द्रण और निद्रा द्रण होनी चाहिए आहार विहार पर नियंतरण बहुत आवश्यक है ऐसे अनेक योगी प्राण को प्राण में ही हवन कर देते हैं अर्थात श्वास लेने पर ही ध्यान के इंद्रित रखते हैं, प्रश्वास पर ध्यान नहीं देते सास आई तो सुना ओम, पुन सास आई तो ओम सुनते रहे इस प्रकार यग्यों द्वारा नश्ट पाप वाले ये सभी पुरुष यग्य के जानकार है इन निर्दिष्ट विद्यों में से यदि कहीं से भी करते हैं, तो वे सभी यग्य के ग्याता है अब यग्य का परिणाम बताते हैं यग्य शिष्टाम्रित भुजव यग्य जिसकी सृष्टी करता है, जिसे अवशेश छोड़ता है, वो है अम्रित उसकी प्रत्यक्ष जानकारी ज्ञान है उस ज्ञानाम्रित को भोगने अर्थात प्राप्त करने वाले योगी जन यान्ति ब्रह्म सनातनम शाश्वत सनातन परब्रह्म को प्राप्त होते हैं यग्य कोई ऐसी वस्तु है, जो पूर्ण होते ही सनातन परब्रह्म में प्रवेश्टि ला देती है यग्य न करें, तो आपत्ती क्या है? श्री कृष्ण कहते हैं कि यग्य रहित पुरुष को पुनाय ये मनुष्य लोग अर्थात मानव शरीर भी सुलब नहीं होता फिर अन्य लोग कैसे सुखदाई होंगे? उसके लिए तो तिरियक योनिया सुरक्षित है, इस से अधे कुछ नहीं अतह यग्य करना मनुष्य मात्र के लिए नितांत आवश्यक है एवं बहु विधा यग्या वितता प्रम्हणों मुखे कर्मजान विधितान सर्वान इवं क्या त्वावी मुख्ष से इस प्रकार उपर युक्त बहुत प्रकार के यग्य वेद की वाड़ी में कहे गए है ब्रह्म के मुख से विस्तारित है प्राप्ति के पश्चात महापुर्षों के शरीर को परब्रह्म धारन कर लेता है ब्रह्म से अभिन्वस्था वाले उन महात्माओं की बुद्धि मात्र यंत्र होती है उनके द्वारा वो ब्रह्म ही बोलता है उसकी वाणी ने इन यग्यों का विस्तार किया गया है इन सब यग्यों को तू कर्म जान विध्धि कर्म से उत्पन्न हुआ जान यही पहले भी कहाए है यग्यह कर्म समुद्भवा उन्हें इस प्रकार क्रियात्मक चल कर जान लेने पर जैसा अभी बताया था यग्य करके जिनका पाप नश्ठ हो चुका हो वही यग्य के यथार्थ ग्याता है अता अर्जुन तू विमोक्ष्य से संसार बंधन से पूर्णता छूट जाएगा यहां योगेश्वर ने कर्म को स्पष्ट कर दिया वो हरकत कर्म है जिससे उपर्युक्त यग्य पूर्ण होते हैं अब यदि देवी संपत का अरजन सद्गुरु का ध्यान, इंद्रियों का सैयम श्वास का प्रश्वास में हवन प्रश्वास का श्वास में हवन प्राण पान की गति का निरोध खेति करने से होता हूं व्यापार नौकृ riche करने से होता हूं तो आप करिए यग्य तो ऐसी क्रिया है जो पूर्ण होते ही तत्क्षण पर ब्रह्म में प्रवेश दिला देती है बाय किसी भी कारिय से आप तत्क्षण ब्रह्म में प्रवेश पा जाते हों तो कीजिए वस्तुता है ये सब के सब यग्य चिंतन की अंतख क्रिया है आराधना का चित्रण है जिससे आराध्य देव विदित होता है यग्य उस आराध्य तक की दूरी तै करने की निर्धारित प्रक्रिया विशेश है ये यग्य श्वास प्रश्वास प्राणायाम इत्यादी जिस क्रिया से संपन्न होते हैं उस कार्य प्रणाली का नाम कर्म है, कर्म का शुद्ध अर्थ है आराधना, चिंतन, प्रायर लोग कहते हैं कि संसार में कुछ भी किया जाए हो गया कर्म, कामना से रहित होकर कुछ भी करते जाओ हो गया निश्काम कर्मियो, कोई कहता है कि अधिक लाब के लिए विदेशी व करी करें, हानि लाब की चिंता से मुक्त होकर व्यापार करें, हो गया निश्काम कर्मियो, जै पराजे की भावना से मुक्त होकर युद्ध करें, चुनाव लड़ें, हो गया निश्कर्मि, मरोगे तो मुक्ती हो जाएगी, वस्तुतर ऐसा कुछ भी नहीं है, योगेश्व तो निर्धारित कर्म को कर यग्य की प्रक्रिया ही कर्म है यग्य क्या है श्वास प्रश्वास का हवन इंद्रियों का संयम यग्य स्वरूप महापुरुष का ध्यान प्राणायाम प्राणों का निरोध ये यग्य जिससे होने लगे उस क्रिया का नाम कर्म है संपूर्ण गीता में एक भी श्लोक ऐसा नहीं है जो सांसारी कारी व्यापारों का समर्थन करता हो प्राया यग्य का नाम आने पर लोग बाहरे की यग्य वेदी बनाकर तिल जो लेकर स्वाहा बोलते हुए हवन प्रारंभ कर देते हैं ये धोखा है द्रव्य यग्य दूसरा है जिसे श्री कृष्ण ने कई बार कहा किन्तु पशुबली वस्तु दाहा इत्यादी से इसका कोई संबंध नहीं है श्रेयान द्रव्य मयाद यग्याथ ज्ञान यग्य परंतप सर्वं कर्माखिलं पार्थ ज्ञाने परिसमाप्यते अर्जुन सांसारिक द्रव्यों से सिद्ध होने वाले यग्य की अपेक्षा ग्यान यग्य जिसका परिणाम ग्यान अर्थात साक्षातकार है यग्य जिसकी स्रिष्ट करता है उस सम्रित तत्यु की जानकारी का नाम ग्यान है ऐसा यग्य श्री असकर है परम कल्यानकारी है हे पार्थ संपूर्ण कर्म ज्यान में शेश हो जाते हैं परिसमाप्यते भली प्रकार समाहित हो जाते हैं ज्यान यग्य की पराकाष्ठा है उसके पश्चात कर्म किये जाने से न कोई लाब है और न छोड़ देने से उस महा पुरुष की कोई ख्षती ही होती है इस प्रकार भावतिक द्रव्यों से होने वाले यग्य भी यग्य है किन्तु उस यग्य की तुल्ला में जिसका परिणाम साक्षात कार है उस ग्यान यग्य की अपेक्षा अत्यंत अल्प है आप करोड का हवन करें सैकणों यग्य वेदी बना लें सत्पत पर द्रव्य लगावे साद्व संत महापुर्षों की सेway में द्रव्य लगावे किन्तु इस ग्यान यग्य की अपेक्षा अल्प है वस्तुता यग्य श्वास प्रश्वास का है इंद्रीयों के सयंयम का है मन के निरोध का है जैसा श्री कृष्ण अभी बता आए इस यग्य को प्राप्त कहां किया जाए उसकी विद्ध कहां से सीखे यथा तद्विध्धी प्रणिपाते नव परिप्रश्नीन सेवया उपदेक्षंतिते ज्ञान ज्ञानिनस्तत्वदर्शिन इसलिए अर्जुन तु तत्व दर्शी महापुरुष के पास जाकर भली प्रकार प्रणत होकर अर्थात दंडवत प्रणाम करके अहंकार त्याक कर शरण होकर भली प्रकार सेवा करके निश्कपट भाव से प्रश्न करके तो उस ज्ञान को जान वे तत्व को जानने वाले ज्ञानी जन तेरे लिए उस ज्ञान का उपदेश करेंगे साधना पत पर चलाएंगे समर्पित भाव से सेवा करने के उपरांथ ही इस ज्ञान को सीखने की क्षमता आती है तत्व दर्शी महापुरुष परम तत्व परमात्मा का प्रत्यक्ष दिखदर्शन करने वाले है वे यग्य की विद्विशेश के ज्याता है और वही आपको भी सिखाएंगे यदि अन्य यग्य होता तो ज्ञानी तत्व दर्शी की क्या वशकता थी स्वयम भगवान के सामने ही तो अर्जुन खड़ा था भगवान उसे तत्व दर्शी के पास क्यों मेशते है वस्तोता श्री कृष्ण एक योगी थे उनका आशय है कि आज तो अनुरागी अर्जुन मेरे समक्ष उपस्थित है भविश्य में अनुरागीओं को कहीं ब्रह्म न हो जाए कि श्री कृष्ण तो चले गए अब किस की शरण जाए इसलिए उन्हों नस्पष्ट किया कि तत्व दर्शी के पास जाओ वे ज्यानी जन तुझे उपदेश देंगे और उस ज्यान को उनके द्वारा समझ कर तु इस प्रकार फिर कभी मोह को प्राप्त नहीं होगा उनसे दी गई जानकारी के द्वारा उस पर चलते हुए तु अपनी आत्मा के अंतरगत संपूर्ण भूतों को देखेगा अर्थात सभी प्राणियों में इसी आत्मा का प्रसार देखेगा जब सर्वत्र एक ही आत्मा के प्रसार को देखने की क्षमता आ जाएगी उसके पश्चात तु मुझ में प्रवेश करेगा अत्य है उस प्रमात्मा को पाने का साधन तत्व स्थित महापुरुष के द्वारा है ज्यान के संबंध में धर्म और शाश्वत सत्य के संबंध में श्री कृष्ण के अनुसार किसी तत्व दर्शी से ही पूछने का विधान है अपिचेदसि पापे भ्याह सर्वे भ्याह पापकृत्तमह सर्वं ज्यानप्लवे नईव व्रिजिनम संतरिश्यसी यदि तु सब पापियों से भी अधिक पाप करने वाला है तब भी ज्यान रूपी नौका द्वारा सभी पापों से निसंदे भली प्रकार तर जाएगा इसका आशे आप ये न लगा ले कि अधिक से अधिक पाप करके कभी भी तर जाएगे श्री कृष्ण का आशे मातर यही है कि कहीं आप भ्रह्म में न रहे कि हम तो बड़े पापी हैं हम से पार नहीं लगेगा ऐसी कोई गुंजाइश न निकालने इसलिए श्री कृष्ण प्रोथ साहन और आश्वासन देते हैं कि सब पापीयों के पापों के समू से भी अधिक पाप करने वाला हो फिर भी तक्त्व दर्शियों से प्राप्त ज्ञान रूपी नौका द्वारा तो निसंदे सम्पूर्ण पापों को अच्छी प्रकार पार कर जाएगा किस प्रकार? यथै धांसी समित धोगनी भस्मसात कुरूते रजुन ज्ञानागनी सर्वकर्मानी अर्जुन जिस प्रकार प्रज्वलित अगनी इन्धन को भस्म कर देता है ठीक उसी प्रकार ज्ञान रूपी अगनी सम्पूर्ण कर्मों को भस्म कर देता है ये ज्ञान की प्रवेशिका नहीं है जहां से यग्य में प्रवेश मिलता है वरन ये ग्यान अर्थात साक्षातकार की पराकाष्ठा का चित्रन है जिसमें पहले विजाती ये कर्म भस्म होते हैं और फिर प्राप्ति के साथ चिंतन कर्म भी उसी में विलै हो जाते हैं जिसे पाना था पा लिया अब आगे चिंतन कर किसे ढूने ऐसा साक्षातकार वाला ज्यानी संपूर्ण शुभा शुब कर्मों का अंत कर लेगा वो साक्षातकार होगा कहां? बाहर होगा? अथ्वा भीतर? इस पर कहते हैं नहीं ज्याने न सद्रिशं पवित्रमिह विद्यते इस संसार में ज्यान के समान पवित्र करने वाला निसंदे कुछ भी नहीं है उस ज्यान अर्थात साक्षातकार को तू स्वयम दूसरा नहीं योग की परिपक्व अवस्था में आरंभ में नहीं अपनी आत्मा के अंतरगत हृद्य देश में ही अनभव करेगा बाहर नहीं इस ज्यान के लिए कौन सी योगिताया पेक्षित है योगेश्वर कही शप्टों में श्रद्धावान लभते ज्यानम तत्पर संयतेंद्रियः ज्यानम लभध्वा पराम शान्तिम् अचिरेनाधी गच्छती श्रद्धावान तत्पर तता संयतेंद्रिय पुरुष ही ज्यान प्राप्त कर पाता है। भावपूर्वक जिग्यासा नहीं है तो तत्वदर्शी की शरण जाने पर भी ज्यान नहीं प्राप्त होता। केवल श्रद्धा ही परियाप्त नहीं है। श्रद्धावान शित्ल प्रेत्म भी हो सकता है अता महापुरुष द्वारा निर्दिष्ट पत्पर तत्पर्ता से अग्रसर होने की लगन आवश्यक है इसके साथ ही संपूर्ण इंद्रियों का सैयम अनिवारी है जो वासनाओं से विरत नहीं है उसके लिए साक्षातकार अर्थाद ग्यान की प्राप्ति कठिन है केवल श्रद्धावान आचरण रत सैयत इंद्रियों पुरुष ही ग्यान प्राप्त करता है ज्ञान को प्राप्त कर वो ततक्षण परमशांती को प्राप्त हो जाता है जिसके पश्चा कुछ भी पाना शेश नहीं रहता और जहां श्रद्धा नहीं है अज्ञानी जो यग्य के विद्विशेश से अनभिग्य है एवं शद्धा रहित तथा संशय युक्त पुरुष इस परमार्थ पत से भ्रष्ट हो जाता है उनमें भी संशय युक्त पुरुष के लिए न तो सुख है न पुना मनश्य शरीर है और न परमात्मा ही अता है तत्वदर्शी महापुरुष के पास जाकर इस पत के संशयों का निवारण कर लेना चाहिए अन्यता विवस्तु का परिचय कभी नहीं पाएंगे फिर पाता कौन है योग सन्यस्त करमाणं ग्यान संशिन सुशयं आत्मवन्तम नकर्माणी निवद्नन तिधनन जयर। जिसके कर्म योग द्वारा भगवान में समाहित हो चुके हैं जिसका संपूर्ण संशय परमात्मा की प्रत्यक्ष जानकारी द्वारा नश्ठ हो गया है परमात्मा से संयुक्ता इसे पुरुष को कर्म नहीं बानते योग के द्वारा ही कर्मों का शमन होगा ज्ञान से ही संशय नश्ठ होगा इसी लिए श्री कृष्ण कहते हैं इसलिए भरत्वंशी अर्जुन तु योग में स्थित हो और अज्ञान से उत्पन हुए हृदय में स्थित अपने संशय को ज्ञान रूपी तलवार से काट युद्ध के लिए खड़ा हो जब साक्षातकार में बाधक संशय शत्रु मन के भीतर है तो बाहर कोई किसी से क्यों लड़ेगा वस्तुतह जब आप चिंतन पत पर अग्रसर होते हैं तब संशय से उत्पन बाय प्रवृतियां बाधा के रूप में स्वाबाविक है ये शत्रु के रूप में भयंकर आक्रमन करती है सैयम के साथ यग्य की विद्विशेश का आचरन करते हुए इन विकारों का पार पाना ही युद्ध है जिसका परणाम परमशान्दी है यही अंतिम विजय है जिसके पीछे हार नहीं है निशकर्ष इस अध्याय के आरंभ में योगेश्वर श्री कृष्ट ने कहा कि इस योग को आरंभ में मैंने सूरी के प्रति कहा सूरी ने मनु से और मनु ने एक्षवाकु के प्रति कहा और उनसे राजर्श्यों ने जाना मैंने अथ्वा अव्यक्त स्थितिवाले ने कहा महापुरुष भी अव्यक्त स्वरूप वाला ही है शरीर तो उसके रहने का मकान मात्र है ऐसे महापुरुष की वाणी में परमात्मा ही प्रवाहित होता है ऐसे किसी महापुरुषत योग सूर्य द्वारा संचारित होता है उस परम प्रकाश रूप का प्रसार सुरा के अंतराल में होता है इसलिए सूर्य के प्रति कहा श्वास में संचारित होकर विसंसकार रूप में आ गए सुरा में संचित रहने पर, समय आने पर वही मन में संकल्प बन कर आ जाता है उसकी महत्ता समझने पर मन में उस वाकिय की प्रती एक्छा जागरित होती है और योगकारी रूप ले लिता है क्रमशा उत्थान करते करते यह योग रिधियों से दियों की राजरशित्व श्रेणी तक पहुँचने पर नश्ट होने की स्थिति में जा पहुँचता है किन्तु जो प्रियबागता है अनन्य सखा है उसे महापुरुष है समाल लेते अर्जुन के प्रश्न करने पर के आपका जन्म तो अब हुआ है योगेश्वर श्री कृष्ण ने बताया अव्यक्त अविनाशी अजन्मा और संपूर्ण भूतों में प्रवाहित होने पर भी आत्म माया योग प्रक्रिया द्वारा अपनी त्रिगुन मई प्रकृति को वश में करके मैं प्रकट होता हूँ प्रकट होकर करते क्या है साध्य वस्तूओं को परित्राण देने तथा जिन से दूशित उत्पन होते हैं उनका विनाश करने के लिए परमधर्म परमात्मा को स्थिर करने के लिए मैं आरंब से पूर्ति परियंत पैदा होता हूँ मेरा वह भाव तो कलियुक की अवस्था में ही हो जाता है यदि सच्ची लगन हो किन्तु आरंभिक साधक समझ ही नहीं पाता कि यह भगवान बोल रहे हैं या यूं ही संकेत मिल रहे हैं आकाश से कौन बोलता है महराज जी बताते थे कि जब भगवान कृपा करते हैं आत्मा से रथी ह हो जाते हैं तो खंबे से व्रिक्ष से पत्ते से शून्य से हर स्थान से बोलते और समालते हैं उत'Tहन होते होती जब परम तत्व परमात्मा विदित हो जाए तभी इस पर्ष के साथ ही वो इस पर्ष समझ बाता है इसलिए अरजुन मेरे उस वरूप को तत्व दर्शियों ने देखा और मुझे जान कर वे तक्षन मुझ में ही प्रविष्ट हो जाते हैं जहांसे पुना आवागमन मे नहीं आते इस प्रकार उन्होंने भगवान के आविर-भाव की विधि को बताया कि वह किसी अनुरागी के हिरुदे में होता है बाहर कदा पिने श्री कृष्ण ने बताया मुझे कर्म नहीं बांधते और इस स्तर से जो जानता है उसे भी कर्म नहीं बांधते यही समझकर मुमुक्ष पुरुषों ने कर्म का आरंब किया था कि उस स्तर से जानेंगे तो जैसे श्री कृष्ण वैसा ही उस स्तर से जानने वाला वह पुरुष और जान लेने पर वैसा ही वह मुमुक्ष अर्जुण यह उपलब्धी निश्चित है यदि यग्य किया जाए यग्य का स्वरूब बताया यग्य का परिडाम परम तक्व परम शान्ती बताया इस ग्यान को पाया कहा जाए इस पर किसी तक्व दर्शी के पास जाने और उन्हें विधियों से पेश आनी को कहा जिससे वे महापुरुष अनुकूल हो जाए। योगेश्वर ने स्पष्ट किया कि वहग्यान तु स्वयम आचरण करके पाएगा, दूसरे के आचरण से तुझे नहीं मिलेगा। वह भी योग की सिद्धि के काल में प्राप्त होगा, प्रारंभ में नहीं। वह ज्यान अर्थात साक्षात कार हृदय देश में होगा, बाहर नहीं। शद्धाल, ततपर, संयतेंद्रिय, एवं संशय रहित पुरुष ही से प्राप्त करता है। अतर हृदय में स्थित अपने संशय को वैराग्य की तलवार से काट, यह हृदय देश की लड़ाई है। बाह युद्ध से गीतोत युद्ध का कोई प्रयोजन नहीं है। इस अध्याय में योगिश्वर श्री कृष्ण ने मुख्य रूप से यग्य का स्वरूप स्पश्ठ किया, और बताया कि यग्य जिससे पूरा होता है उसे करने अर्थात कारप्रणाली का नाम कर्म है। कर्म को भाली प्रकार इस अध्याय में स्पश्ठ किया, ha ओम तत्सदिती श्रीमत भगवद गीता सूप निशत्सु ब्रह्म विद्यायाम योग शास्त्रे श्री क्रश्ना अर्जुन समवादे यग्य कर्म स्पष्टी करण नाम चतुर्थो अध्यायह इस प्रकार स्वामी अलगड़ा नंकृत श्रीमत भगवद गीता के भाष्य यथार्थ गीता का चौथा अध्याय पूर्ण होता है